हेलो दोस्तों, अगर आप बैंक में FD करते हैं या फिर बैंक में पैसा रखते हैं तो बैंक के ऐसे छः रूल हैं जो कि नॉलेज के अभाव में आप काफ़ी नुकसान कर बैठते हैं। तो आज आशीष जी से डिस्कस करेंगे ऐसे कौन से रूल हैं जिससे आप बैंक में पैसा बचा सकते हैं। तो आशीष जी, सबसे पहले तो आप मुझे फर्स्ट टू रूल बताएँ जिसके अंदर मैं एफ बैंक के अंदर पैसा बचा सकता हूँ।
वीडियो के अंत तक बने रहें विनय जी, मैं आपको ये गारंटी देता हूँ कि अगर आप जो छह रूल्स हैं, आपको कुछ नई चीजें पता लगेंगी इस वीडियो के माध्यम से, और अगर आपको कुछ नया सीखने को मिलता है इस वीडियो के माध्यम से तो आप लाइक का बटन जरूर दबाएँ। और फिर भी आपकी FD से रिलेटेड या आपके बैंक अकाउंट से रिलेटेड कुछ डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। तो सबसे पहले विनय जी, FD की अगर हम बात करें, पहले रूल की बात करते हैं Income Tax की। विनय जी क्विकली बताना चाहूंगा, Income Tax की नजर आपके हर पैसे पे होती है और FD पे भी बिल्कुल नजर रखी जाती है। जैसे ही आप एक लिमिट से ज्यादा की FD करते हैं तो उस केस में बैंक आपकी FD की इंफॉर्मेशन जो जिसको High Value Transactions बोला जाता है वो Income Tax department को बता देती है। तो जो लिमिट है विनय जी आपकी, जो हमारा Key Point नंबर वन है, वो रहेगी FD की income tax high value transaction की लिमिट 10 लाख रुपए रखी गई है। अगर आप अपनी FD को रिन्यू करवाते हैं तो उस केस में आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है और आप अपना एआईएस फॉर्म जरूर चेक करें। आप Income Tax वेबसाइट पे देख सकते हैं, अपनी बैंक की FD की डिटेल एआईएस फॉर्म में आ जाती है जैसे ही इस लिमिट को क्रॉस करता है। 10 लाख की अगर हम बात करें, इसके अलावा अपना टीडीएस भी जरूर चेक करें विनय जी। अगर बैंक आपका टीडीएस काटता है तो वो जरूर आपके फॉर्म 26 एएस या एआईएस फॉर्म में इंक्लूड होता है, तो आप जरूर चेक करें जब भी आप अपना रिटर्न भरते हैं तो टीडीएस आपका रिफ्लेक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। और उसके अलावा क्लबिंग ऑफ इंफॉर्मेशन का ध्यान रखें विनय जी। रूल नंबर वन की अभी हम बात कर रहे हैं। अनमेरिड चाइल्ड को अगर आप पैसा देते हैं, उनके नाम पे अगर आप FD करवाते हैं, उस केस में जो ब्याज मिलता है वो आपकी इनकम में ऐड हो जाता है। और कुछ लोग क्या करते हैं, अपनी वाइफ के नाम पे पैसा ट्रांसफर करके FD करवाते हैं, तो उस केस में भी वो क्लबिंग ऑफ इनकम में आता है, क्योंकि पैसा आपका लगा है, वहां जो इंटरेस्ट मिलेगा वो आपकी इनकम के साथ मान लिया जाएगा विनय जी। अब बात करता हूं रूल नंबर टू की, TDS Rules. काफी लोगों को इसके बारे में पता है, पर मैं रिपीट करना चाहूंगा क्योंकि टीडीएस आपका कट जाता है अगर आपका ईयरली इंटरेस्ट बैंक में चालीस हजार से ज्यादा होता है, जैसे ही दस परसेंट टीडीएस काट लिया जाता है। और वहीं अगर आप Senior Citizen हैं तो उस केस में आपका फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट रखी गई है टीडीएस काटने के लिए, जो कि दस परसेंट आपका टीडीएस कटता है। आपने अगर अपना अकाउंट में पैन नंबर लिंक नहीं किया है विनय जी, तो उस केस में आपका टीडीएस बीस परसेंट कटता है। और मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप Income Tax स्लैब में नहीं आते हैं तो आपको नुकसान क्या होता है टीडीएस कटने का, क्योंकि टीडीएस को बचाना भी आपका एक जिम्मा बनता है, किस, किसी माध्यम से, माध्यम से हम बचा सकते हैं। तो अगर आपका टीडीएस कटता है तो एक तो आपको रिफंड के लिए पूरे साल का वेट करना पड़ता है, आपको आपका आईटीआर फाइल करना पड़ता है। दूसरा जो आपको फाइनेंशियली नुकसान होता है वो ये रहता है कि आपका कंपाउंडिंग इंटरेस्ट कम हो जाता है, क्योंकि आपका टीडीएस तो कट गया है, उस पर अब इंटरेस्ट भी नहीं लगेगा और जो आपको मिलेगा रिफंड आपको वो विदाउट इंटरेस्ट मिलेगा। तो उस केस में आपका जो ओवरऑल मैच्योरिटी पे जो पैसा मिल रहा है, टीडीएस अगर गलत कट जाता है, आप स्लैब में नहीं आते हैं, तो उस केस में आपका रिटर्न कम हो जाता है, आपका कंपाउंडिंग बेनिफिट कम हो जाता है। और कई बार तो आपको बैंक के पास जाके फॉर्म 16 या 26 एएस की एंट्री के लिए भी चक्कर काटने पड़ते हैं। तो इंश्योर करें कि टीडीएस से रिलेटेड आपको रूल पता हो और आगे हम डिटेल में भी जानेंगे।
बहुत बढ़िया आशीष, तो यहाँ पे अब मैं बात करना चाहूँगा कि ये तो बात होगी कि टीडीएस जो हमारा है कट जाता है, उसकी वजह से नुकसान होता है। अब मुझे आप ये बताएं कि टीडीएस ना कटे उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा और FD के अंदर टीडीएस मैं कैसे बचा सकता हूँ उसके बारे में बताएं।
बिल्कुल विनय जी, टीडीएस अगर आप इनकम टैक्स स्लैब में नहीं आते हैं तो उस केस में आपका टीडीएस बैंक नहीं काटेगा। पर बैंक को कैसा पता चलेगा कि आप इनकम टैक्स स्लैब में नहीं आते? उसी के लिए आपका फॉर्म 50 इंट्रोड्यूस किया गया है। जब भी आप अपनी FD करवाते हैं तो आप इंश्योर करें फॉर्म 15 जी या form 15 H depending upon your age. जैसे अगर हम बात करें, अगर आप 60 साल से कम की आयु के हैं तो उस केस में आप फॉर्म 15 जी सबमिट करेंगे, और वहीं अगर आप Senior Citizen हैं तो आपके लिए फॉर्म 15 एच है। आपको कब कब सबमिट करना है, जब आप अपनी FD ओपन करवाते हैं तब उस समय आपको फॉर्म 15 देना है, और उसके बाद हर साल अप्रैल मंथ में आपको अपना फॉर्म 15 दे देना है बैंक को, और ये आपको हर साल करना है, हर बैंक में करना है, ताकि आपका टीडीएस ना कटे। विनय जी।
बहुत बढ़िया आशीष, ये तो बात होगी टीडीएस की। अगर मैं FD के Tax Rules की बात करूं तो वो क्या एप्लीकेबल हैं और इसमें मैं जो टैक्स है वो कैसे बचा सकता हूं उसके बारे में बताएं।
बिल्कुल विनय जी, Income Tax में इसके प्रावधान भी रखे गए हैं और कुछ सिनेरियो में तो आप अपना FD से रिलेटेड इंटरेस्ट का पूरा का पूरा जो टैक्स है वो जीरो कर सकते हैं। सबसे पहले मैं Senior Citizen का एग्जांपल लेना चाहूंगा। अगर आप Senior Citizen हैं तो आप इंश्योर करें जब भी अपना आप रिटर्न फाइल करते हैं तो Section 80 TTB का फायदा जरूर उठाएं। इसके अंतर्गत पचास हजार तक का जो पैसा है आपका है वो आपका टैक्स फ्री रहता है विनय जी। और आपका पचास हजार से ज्यादा का भी इंटरेस्ट आता है तो आपका टैक्स तभी लगता है जब आप अपनी लिमिट जो आपकी स्लैब की अगर हम बात करें उसको क्रॉस कर लेते हैं। और एक और एग्जांपल देना चाहूंगा, काफी लोग यूज करते हैं इस तरीके से क्योंकि अपने पेरेंट्स को सहायता करते हैं। तो अगर आपके घर में पेरेंट्स हैं, उनकी लिमिट Income Tax की कम है, तो आप अपने पेरेंट्स को पैसा जो है गिफ्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप गिफ्ट करते हैं तो वो उनका पैसा बन जाता है। यहाँ पर हम वाइफ की बात नहीं कर रहे हैं, पेरेंट्स की बात कर रहे हैं। पेरेंट्स को जब आप अपना पैसा देंगे तो गिफ्ट डीड जरूर बना लें, उसके बाद जो भी FD से इनकम होगी वो आपके पेरेंट्स की इनकम मान ली जाएगी, तो उस केस में आप टैक्स में फायदा ले सकते हैं गिफ्ट डीड बना के। साथ में अगर आपके बच्चे 18 साल से ऊपर के हैं और वो जॉब नहीं करते हैं तो वो भी फायदा आप उठा सकते हैं, उनको आप पैसा अपना गिफ्ट करेंगे क्योंकि वो नए एक इंडिविजुअल की तरह टैक्स कैटेगरी में आएंगे, तो उस केस में आप उनके नाम पे FD करवाते हैं गिफ्ट डीड करने के बाद, तो जो इंटरेस्ट आएगा उनकी एक अलग बेसिक लिमिट आ जाएगी। तो इस तरीके से भी आप अपना FD का टैक्स बचा सकते हैं। एक और चीज ध्यान रखनी है विनय जी, जो आपको Income Tax कैलकुलेट करना है FD पे इंटरेस्ट के ऊपर, वो हर साल कैलकुलेट करें, क्योंकि आपको हर साल 80 TTB का बेनिफिट मिलता है। काफी लोग ये गलतियां कर देते हैं कि जो मैच्योरिटी पे आप जो टोटल इंटरेस्ट मिला उसी समय पे कैलकुलेट करते हैं, जो एक साथ आपको लमसम में मिलता है इंटरेस्ट, तो उसकी वजह से जो आपको हर साल 80 TTB का बेनिफिट मिला वो छूट जाता है विनय जी। तो ये आपको कुछ चीजें ध्यान रखनी है टैक्स बचाने के लिए। और वहीं अगर आप 60 से कम के एज के हैं उस केस में आप सेविंग अकाउंट से मिला हुआ इंटरेस्ट जो रहेगा वो 80 TTA के अंतर्गत टैक्स फ्री करवा सकते हैं। और उसके अलावा आप अपने बच्चों के नाम पे FD करवाते हैं तो माइनर चाइल्ड है अगर आपके 18 साल से कम के हैं, तो उस केस में आपका पंद्रह सौ रुपये तक आपका टैक्स फ्री इंटरेस्ट माना जाता है विनय जी। अब क्विकली बचे हुए बाकी दो रूल भी बताना चाहूंगा विनय जी, जो काफी इंपॉर्टेंट है नॉमिनेशन से रिलेटेड और आपका कितना पैसा सिक्योर है बैंक के अंतर्गत। तो FD करवाएं, सेविंग बैंक में रखें, आरडी करवाएं, इंटरेस्ट करें, ये सारा का सारा जो टोटल पैसा है विनय जी, ये आपका DICGC के अंतर्गत 5 लाख तक एक पैन नंबर के अगेंस्ट हर बैंक में सिक्योर माना जाता है विनय जी। Company FD में आपको कोई सिक्योरिटी नहीं मिलती है DICGC के अंतर्गत। और आपको ये भी समझना है कि सारे बैंक DICGC में नहीं आते, इसीलिए आप चेक करें जो नई लिस्ट आपको इस साल के लिए RBI ने इशू की है, उस लिस्ट में जाके आप अपने बैंक को जरूर चेक करें। लिस्ट जो है उसका लिंक हम पिन सेक्शन में करके रखेंगे ताकि आप वहां पर क्लिक करके लिस्ट देख पाएं, जिसमें 12 आपके पब्लिक सेक्टर बैंक हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें स्मॉल फाइनेंस बैंक, वो भी 12 है, प्राइवेट सेक्टर 21 है, फॉरेन बैंक की बात करें तो 45 के आसपास के बैंक हैं, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक 33 है। काफी बैंकों को RBI बंद भी कर रहा है जहां पर कुछ वित्तीय संकट देखने को मिल रहा है। तो बिल्कुल आप जान लें कि आपका बैंक RBI के अंतर्गत आता है नहीं आता है। आप कमेंट सेक्शन में अपना बैंक का नाम लिखते हैं तो टीम आपको बता देती है। तो ये लिस्ट आप जरूर चेक करें। इसके अलावा लास्ट रूल की मैं बात करना चाहूंगा वो रहेगा Nomination रूल विनय जी। काफी लोग इसकी नॉलेज के अभाव में भी कुछ गलती बैठ कर बैठते हैं, तो बताना चाहूंगा नॉमिनेशन के लिए आपके बैंक में या FD की अगर हम बात करें, नॉमिनी आपका सिर्फ कस्टोडियन है अकाउंट का। इसका मतलब यह है कि वो लीगली जो भी आपका विल के माध्यम से या आपने जो लीगल हायर अपना नियुक्त किया है उसको पैसा ट्रांसफर करने के लिए बाउंड है। बैंक और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट तो नॉमिनी को पैसा दे देगा, पर अगर लीगल हायर जो आपका फाइनली जिसके पास पैसा जाना है, जिसको आपने विल के माध्यम से बताया है कि मेरे मरने के बाद ये पैसा उसके पास जाना चाहिए, अगर वो नॉमिनी ऐसा नहीं करता है तो लीगल हायर के पास राइट होते हैं कि वो आप कोर्ट में पेश होके अपना सक्सेशन सर्टिफिकेट दिखा के या विल दिखा के वो पैसा नॉमिनी से क्लेम कर सकता है। और एक और चीज ध्यान करें विनय जी, नॉमिनेशन आप जरूर फाइल करें FD करवाते हुए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो क्लेम प्रोसेस काफी लंबा हो जाता है, टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है, इसलिए आप इंश्योर करें नॉमिनेशन के लिए। और नॉमिनेशन आप कभी भी चेंज करवा सकते हैं, और अगर आपने नॉमिनेशन नहीं करवाया है तो अपने बैंक में जाकर उसको जरूर चेक करें और नॉमिनेशन जरूर फाइल कर दें विनय जी, ये मैं कहना चाहूंगा।
आज FD से रिलेटेड इन छह रूल के माध्यम से। विनय जी।
बहुत बढ़िया आशीष। तो दोस्तों ये वीडियो था FD के रूल से रिलेटेड। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आज का वीडियो हम यही खत्म करते हैं, धन्यवाद।